Morning all of you kids. How are you? I hope you all are fine and safe at your home students. As you know in previous class we were discussing about our chapter Ashoka the Emperor who gave up the war. Okay. तो इसका हम आज अपना लास्ट पार्ट करने जा रहे हैं, जो हमने बोला था कि लास्ट क्लास में हम पढ़ेंगे what is Dhamma, what was Ashoka's Dhamma. Dhamma means क्या होता है, जैसे हमारा धर्म होता है, हमारा कर्म होता है कि हम कौन से धर्म को मानते हैं, ठीक है, कौन से धर्म की हम वर, वर, जो पूजा करते हैं, वर्शिप करते हैं, ठीक है। तो ये जो धर्म था, धम्मा था, ये क्या था, is the Prakrit, Prakrit word था। ये क्या था हमारा धर्म, जो धम्मा था वो धर्म का ही क्या है, प्राकृत वर्ड था, ठीक है। तो क्या है अशोकास धम्मा, आज हम देखते हैं। Ashoka's Dhamma did not involve worship of a god. जो अशोक का धम्मा था वो किसी भी वर्शिप नहीं करता था, मतलब उसमें उनका ये मानना नहीं था कि हमें गॉड की क्या करनी चाहिए, वर्शिप करनी चाहिए, पूजा करनी चाहिए, और परफॉर्मेंस ऑफ अ सेक्रीफाइस कि हमें क्या करना चाहिए, सेक्रीफाइस करना चाहिए। He felt that just as father tries to teach his children, जैसे एक पिता का काम होता है कि अपने बच्चों को क्या करना, अच्छी आ, क्या देना, एजुकेशन प्रोवाइड करना, उनको टीच करना, ठीक है। He had a duty to instruct his subject, ऐसे ही उसकी भी ड्यूटी थी कि वो भी क्या करेगा, वो भी अपने जो उसके इतने सारे उस वो क्या था वहाँ का बहुत ही बड़ा क्या था, एम्परर था, तो उसकी भी ड्यूटी बनती थी कि वो वहाँ पर लोगों को क्या करे, इंस्ट्रक्ट करे, ठीक है। He was also inspired by the teaching of the Buddha, और जो वो बुद्धा थे वो उनकी टीचिंग से भी क्या हुआ था, इंस्पायर्ड हुआ था। कैसे, there were a number of problem that troubled him, उनको बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स आ रही थी जो वो फेस कर रहे थे। कौन कौन सी प्रॉब्लम थी, people in the empire follow different religion, जो लोग थे ना एम्पायर के टाइम पर वो बहुत सारे रिलीजन्स को क्या कर रहे थे, फॉलो कर रहे थे। And this sometimes lead to conflicts, और ये क्या कर रहा था, बहुत टाइम क्या कर रहा था, कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट कर रहा, कर रहा था। एनिमल्स वर सेक्रीफाइस्ड, और ऐसे धर्म को हम फॉलो करते थे कि जिससे कि जो एनिमल का हमको क्या करना पड़ता था, सेक्रीफाइस करना पड़ता था। Slaves and servants ill treated, जो स्लेव्स होते थे और सर्वेंट्स होते थे उनके साथ बहुत ही बुरा व्यवहार किया जाता था। Besides there were quarrels in families and amongst neighbours, families में और जो नेबर्स हैं उनके बीच में बहुत तरीके की लड़ाइयाँ झगड़े होते रहते थे। Ashoka felt that it was his duty to solve this problem. अब अशोका ने सोचा ये मेरी ड्यूटी बनती है कि मैं कैसे इन प्रॉब्लम्स को क्या करूँ, सॉल्व करूँ। सो ही अपॉइंटेड ऑफिशियल्स, तो उसने क्या किया, ऑफिशियल्स को अपॉइंट किया, known as the Dhamma Mahatma, जो कि क्या जाने जाते हैं, धम्मा के महात्मा होते थे। Who went from place to place, जो क्या करते थे, प्लेस टू प्लेस जाते थे, and teaching people about Dhamma, जो लोगों को किसके बारे में बताते थे, धम्मा के बारे में बताते थे। Beside Ashoka got his message inscribed on rocks and pillar, इसके अलावा जो अशोका थे, उन्होंने मैसेज किस पर इंस्क्राइब किए? पिलर्स पर हो गए, ठीक है, रॉक्स पर हो गए, उस पर उन्होंने अपने मैसेज लिखना स्टार्ट कर दिया। Instructing his official to read his message to those who could not read it themselves. उन्होंने अपने ऑफिशियल्स को क्या किया, बताया कि जो लोग इन मैसेजेस को पढ़ नहीं सकते उनको आपको क्या करना होगा, रीड करके बताना होगा कि क्या लिखा हुआ है। Ashoka also send messenger to spread ideas. Ashoka ने बहुत सारे मैसेंजर्स भी भेजे कि जिससे कि वो जो धम्मा है वो उनके जो आइडियाज़ हैं उनको स्प्रेड कर सकें। About Dhamma to other land such as, उन्होंने कहाँ कहाँ पर अपने लोगों को भेजा, दूसरी कंट्रीज हो गई लाइक सीरिया हो गया, इजिप्ट हो गया, ग्रीस हो गया एंड श्रीलंका हो गया, यहाँ तक उन्होंने लोगों को भेजा कि जिससे कि लोगों को धम्मा के बारे में पता लग सके। ही बिल्ड रोड्स, उसने उन्होंने क्या बनाए, रोड्स भी बनाए, डग वेल्स, उन्होंने कुएँ भी खुदवाए, एंड बिल्ट रेस्ट हाउस, उन्होंने रेस्ट हाउस भी बनवाए जिससे कि लोग वहाँ पर क्या कर सके, आराम से रेस्ट कर सकें जिन लोगों के पास घर नहीं है। Beside he arrange for medical treatment for both human being and animals. उन्होंने क्या किया, मेडिकल ट्रीटमेंट भी कराया, किस किस का, ह्यूमन बीइंग का भी और एनिमल्स का भी। देखो अब ये क्या है, ये क्या है, बुल है। क्या है ये, बुल। इसके बारे में भी आपको अच्छे से पढ़ना है। क्या है, द रामपुरा बुल, ठीक है। Look at his finally polished stone sculpture. देखो कितना अच्छे से इसको पॉलिश किया हुआ है और कितना अच्छा लग रहा है ये, आपको मूर्ति कितनी अच्छी बनी हुई है। This was the part of Mauryan pillar. ये कब का है, ये मौर्यन पिलर का पार्ट है। फाउंड इन रामपुरा बिहार। कहाँ पर मिला था ये, बिहार में मिला था। And has now been placed in Rashtrapati Bhavan. और अब इसको कहाँ पर रखा गया है, राष्ट्रपति भवन में। It is an example of the skill of the sculpt sculptures of the time. उस समय जो मूर्तिकार होते थे ना, देखो उनकी कितनी अच्छी स्किल्स होती थी, कितने अच्छे से इस बुल को क्या किया हुआ है उन्होंने डेकोरेट करके, कितना अच्छे से उनको ने अपनी जो भी उनकी आर्ट थी उसको अपना रिप्रेजेंट किया हुआ है, ठीक है। अब क्या है, Ashoka message to his subject. Subject का मतलब होता है कि उन्होंने, अशोका ने क्या मैसेज दिए अपनी प्रजा को, क्या मैसेज दिए। People perform a variety of rituals. बहुत सारे लोग बहुत सारे रिचुअल्स परफॉर्म करते हैं। व्हेन दे फॉल इल, जब वो बीमार होते हैं। When their children get married, या फिर उनके बच्चे क्या होते हैं जब शादी होती है। व्हेन चिल्ड्रन आर बॉर्न, या जब बच्चे पैदा होते हैं। और when they go on a journey, या फिर वो कब जाते हैं, किसी भी जर्नी पर जाते हैं। These rituals are not useful, ये रिचुअल्स यूजफुल नहीं होते। If instead people observe other practices, अगर लोग और सारी प्रैक्टिसेस को फॉलो करें, this would be more fruitful, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा क्या होगा, यूजफुल uh, होगा, मीन्स हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। What are these other practices, ये क्या अदर प्रैक्टिसेस थी? These are being gentle with slaves and servant. उनका मानना था कि हमें सबके साथ जेंटल होना चाहिए, चाहे वो स्लेव्स हों या सर्वेंट हो, सबके साथ हमें एक जैसा ही अच्छा सा ट्रीटमेंट करना चाहिए, बहुत प्यार से रहना चाहिए। रिस्पेक्टिंग वंस एल्डर, छोटे बड़ों को हमको सबकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। Treating all creature with compassion. चाहे वो कोई भी क्या हो, पेड़ पौधे हों या फिर कुछ भी हो, सबके साथ हमें बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट करना चाहिए। Giving gifts to Brahmins and monks, हमें ब्राह्मण्स और मंक्स को क्या करना चाहिए, गिफ्ट देना चाहिए। It is both wrong to praise one's own religion और क्रिटिसाइज अनदर। ये बहुत ही गलत होता है कि हम अपने रिलीजन को तो क्या करते हैं, अच्छा बताते हैं, और दूसरे जो रिलीजन जो भी लोग फॉलो करते हैं उनको हम क्रिटिसाइज़ करते हैं, तो ये भी बहुत गलत बात है। Each one should respect the other religion. हमें सब जो भी रिलीजन है सब रिलीजन्स की क्या करनी चाहिए, रिस्पेक्ट करनी चाहिए। If one praise one own religion, अगर कोई लोग सिर्फ अपने ही रिलीजन को फॉलो करते हैं और उन्हीं की प्रशंसा करते हैं, वाइल क्रिटिसाइजिंग अदर अनदर, और दूसरे लोग जो रिलीजन है उनको क्या करते हैं, क्रिटिसाइज करते हैं, one is actually doing greater harm to one's own religion. ऐसा करके वो अपने ही धर्म को क्या कर रहे हैं, नुकसान दे रहे हैं, हार्म कर रहे हैं। तो हमें कभी भी दूसरे जो भी रिलीजन है उनकी कभी भी हमको क्रिटिसाइज़ नहीं करना चाहिए और ना ही अपने ही धर्म के बारे में हमेशा प्रशंसा करनी चाहिए। सब धर्म समान होते हैं, सभी को ही हमें क्या करना चाहिए, इक्वली ट्रीटमेंट हर किसी के साथ करना चाहिए। Therefore one should try to understand the main ideas of another religion. हमें दूसरे भी जो रिलीजन है उनके आइडियाज़ को फॉलो करना चाहिए और उनको समझना चाहिए एंड रिस्पेक्ट इट, और उनकी रिस्पेक्ट भी करनी चाहिए। Pandit Jawaharlal Nehru the first prime minister of India, जो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे वो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने क्या लिखा, his instruction still speak to us in a language we can understand, we can still learn much from them. उन्होंने लिखा कि जो ये अशोक ने आज हमारे लिए इतना सब कुछ किया, इन सबसे आज हम बहुत कुछ सीखते हैं। जो ये उन लिख के गए इंस्क्रिप्शंस वगैरह, जो उनका ये इंस्ट्रक्शन थे वो आज हमें बहुत ही यूज़फुल है हमारे लिए। आज भी हमने इनसे बहुत कुछ सीखा है। Identify the parts of Ashoka message that you think are relevant today. आज भी हम देखें तो जो अशोक के मैसेज हैं वो हमारे लिए बहुत ही रिलेवेंट हैं। Okay students, your chapter is completed. देखो ये आपने अर्ली ब्राह्मण में कैसे बनाते हैं, देवनागरी में किस तरीके से लिखते हैं, ये हमको क्या दिखाया हुआ है, बंगाली में किस तरीके से लिखते हैं, मलयालम में किस तरीके से अ को किस तरीके से लिखते हैं और तमिल में किस तरीके से लिखते हैं। ये आपको पूरा चैप्टर आपका फिनिश हो गया है। अब लास्ट क्लास में हम क्या करेंगे, ये एल्सवेयर वाला पार्ट आपका आता नहीं है, एग्जाम्स वगैरह से इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इसीलिए आपका चैप्टर यहाँ पर आपका कंप्लीट हो गया है। और in next class we will discuss about a question answer part. So students, I hope, uh, today, uh, video is clear to all of you. If you face any problem and do your work, uh, do your proper work on your time, uh, आपको अपना जो भी वर्क है वो प्रॉपर अपना टाइम पर कंप्लीट करना है एंड, uh, मेरे को टाइम टू टाइम सेंड करना है। जब भी आपका डे होता है decided, then you should send me your work from time to time. And thank you, have a nice day. We will discuss question answer in our next class. So student, keep watching this video very carefully. Thank you, have a nice day.